हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class 7 to 12th। मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का कोई सा भी सब्सक्रिप्शन, कोई पैकेज लेने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ, एंड हम साथ मिलकर के डिस्कस कर रहे हैं हमारे चैप्टर नंबर 13 जो कि है चुंबकीय प्रभाव। किसके भाई? विधुत धारा के चुंबकीय प्रभाव। इस चैप्टर के अंदर जितने भी टॉपिक्स हैं हम उन सभी को देख रहे हैं, और साथ ही साथ जो इसके अंदर इंडेक्स क्वेश्चंस हैं, मतलब जो पाठगत प्रश्न है, जो ब्लू लाइन वाले क्वेश्चंस है, उनको भी सॉल्व करते चल रहे हैं, ताकि हमें यह भी तो पता चले जो टॉपिक हम कवर कर रहे हैं उस टॉपिक से संबंधित किस प्रकार के प्रश्न हो सकते हैं, एंड उन प्रश्नों के प्रकार के साथ साथ ये जो टॉपिक्स हमने डिस्कस किया हुआ है, जो हमने समझा है, क्या एग्जैक्टली वैसे ही उसके बिहेवियर है। क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है ना, हम समझ लेते हैं, हम सीख लेते हैं, हमें लगता है हमें ये चीज आ चुकी है, बट इन एक्चुअल प्रैक्टिस पता चलता है ये तो उल्टा ही हो रहा है। तो ये सब कुछ, ये सारे डाउट्स, ये सारे कंफ्यूजन सब कुछ दूर करने के लिए स्टार्ट कर रहे हैं हम हमारे पेज नंबर 265, 266 एंड 267 पर अवेलेबल जो क्वेश्चंस है उनके सॉल्यूशन के साथ। तो चलिए भाई शुरू करता हूं मैं सबसे पहला क्वेश्चन जो कि हमारे पेज नंबर 265 से है। क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं विद्युत जनित्र का सिद्धांत लिखिए। 264 पेज में इसके प्रीवियस सेशन में हमने देखा था, क्या हमने वहां पर देखा था कि हमसे पूछा गया था भाई कि आप हमें समझाइए विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को। अब यहां पर क्या डिस्कस कर रहे भाई, तो यहां से अब स्टार्ट हो चुका है हमारा राइट हैंड रूल, है ना, दाहिने हाथ का नियम यहां पर हम पढ़ चुके हैं, और इसके साथ ही साथ हम विद्युत जनरेटर जो है, जनित्र जो है, इसको पढ़ चुके हैं। इससे संबंधित अब सवाल हमसे पूछे जा रहे हैं, एंड I hope कि आपने इसके वीडियोस जरूर देखे होंगे, है ना, किसके भाई, तो जो हमने इसके कॉन्सेप्ट वीडियोस बनाए हैं उसको, ठीक है ना। चलिए, अगर आपने देखा है तो इसका आंसर आपको बहुत अच्छे से पता होगा, बट स्टिल अगर आपने नहीं भी देखा तो कोई घबराने की बात नहीं है, कोई परेशान होने की बात नहीं है। अगेन मैं आपके लिए चलिए रिपीट कर दे रहा हूं, बट I appeal कि भैया उस वीडियो को जाकर जरूर देखिए, क्योंकि और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। वहां पर हमने टॉपिक के तरीके से किया हुआ, यहां हम क्वेश्चन के फ्रेम में करने जा रहे हैं। That's all. आइए चलिए, विद्युत जनरेटर है ना का सिद्धांत विद्युत चुंबकीय प्रेरण मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे बेस्ड होता है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है भाई? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं कि अगर एक परिनालिका के परितः या एक कुंडली के परितः अगर आपने चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन कराई तो उस कुंडली के परितः जनरेट होती है विद्युत वाहक बल, और उसी विद्युत वाहक बल के कारण उस कुंडली में प्रवाहित होने लगती है विद्युत धारा। क्या कह रहा हूं मैं? मैं कह रहा हूं एक है मेरे पास में ये चुंबक, इसके पास में दो पोलारिटी मतलब दो ध्रुव होते हैं, एक साउथ पोल और एक नॉर्थ पोल। नॉर्थ पोल से भैया हमारी फील्ड लाइन जो हो रही है इस तरीके से कुछ बाहर निकल रही है। हमने क्या किया हुआ है, तो हमने इसी के बाजू में रखा है एक कुंडली। चलो भैया रख ले कुंडली, हमने यहां पर रख दी एक कुंडली। एक केस तो ये हो चुका। अगले केस में मैं कह रहा हूं कि ये मेरे पास यही सेम कुंडली यहां पर रखी हुई है, किंतु इस संबंध में मैंने जो मैग्नेट रखा हुआ है वो रखा हुआ है बड़ी दूर, मतलब ये जो फील्ड लाइंस आ रही है वो कुछ इस तरीके से आ रही है, यानी कुछ फील्ड लाइंस कनेक्ट हुई और कुछ फील्ड लाइंस कनेक्ट नहीं हो रही है। कब भाई? तो ये अगेन मेरा साउथ पोल होगा और ये नॉर्थ पोल होगा। ये जब दूर रखा गया है दोनों तब, ये जब दोनों एक दूसरे के पास रखे गए हैं तब, जब पास रखे गए हैं तो इस कुंडली में देखिए ज्यादा विद्युत सॉरी चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या ज्यादा इसमें लिंक्ड है और यहां पर चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या कम लिंक्ड है। अगर कम लिंक होगी और फिर ज्यादा लिंक होगी, फिर कम फिर ज्यादा, तो अल्टीमेटली आप क्या कर रहे हैं, तो आप कर रहे हैं इसमें कुंडली में चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन। क्या कर रहा हूं मैं, कुंडली में चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन, यही मेन काम है, चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में संख्या में परिवर्तन। यहां पे हमने चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में क्या करी हुई है, परिवर्तन किया है, चेंज किया हुआ है। अब चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में अगर मैं यहां पर चेंज कर रहा हूं, परिवर्तन कर रहा हूं, तो मैं अल्टीमेटली कर पा रहा हूं क्या, तो इसके अलोंग किसके भाई, इसके क्रॉस क्या जनरेट हो जाता है, पोल्स, मतलब इसमें विभवांतर आ जाएगा। कैसे? तो अगर ये इसके करीब चल के जा रही है, यानी यहां पर जनरेट होता है नॉर्थ पोल, और अगर ये इससे दूर जा रही है तो यहां पर जनरेट होता है साउथ पोल। इसके लिए भी आपको वहां पर सिखाया मैंने कि भैया क्या होता है, कुंडली, कुंडली अपने एंड पे वही पोल जनरेट करती है जिसके कारण इसके अंदर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। मतलब अगर नॉर्थ पोल आ रहा है तो ये अपने आप को नॉर्थ बना लेगा, अगर यहां से नॉर्थ दूर जा रहा है तो अपने आप को साउथ बनाएगा। बस कहना यह चाहता है कि जो हो रहा है उसका मैं करूंगा विरोध। अब नॉर्थ इसके पास आ रहा है तो नॉर्थ बना लिया, मतलब नॉर्थ तो क्या होगा, रिपल्शन, मतलब ये क्या होगा, ये दूर भगाएगा इसको। लेकिन जैसे ही ये दूर भागने लगा, खुद को साउथ बना लेता, बोले दूर मत जाओ भैया, जल्दी आ जाओ, पास आ जाओ। और जैसे ही ये पास आने लगता है, कहता है अच्छा पास आ गए, लो मैं नॉर्थ बन गया, तो ये चला गया दूर। और जैसे ही दूर जाता है फिर से साउथ बन गया, बोले पास आ जाओ। मतलब इसको भ्रमित कर रहा है ना, है ना भैया, दूर जा रहे हो तो कह रहा है नहीं नहीं आ जाओ, और जैसे ही पास आ रहे हो कह रहा है नहीं नहीं कोई इसने बुलाया था आपको, जाओ ना। जैसे ही जाने लगा फिर से पास, मतलब इस तरीके के टर्मिनल्स जनरेट करता है जिससे कि क्या हो भाई, वो अपने ही कारण का विरोध कर सके। अब यहां नॉर्थ में हमेशा विद्युत धारा एंटी क्लॉकवाइज होती है, मतलब इसमें विद्युत धारा ऐसी बहेगी, ठीक है, ऐसी बहेगी। और साउथ में हमेशा क्लॉकवाइज होती है, मतलब विद्युत धारा की यह दिशा रहने वाली है, यानी विद्युत धारा की यहां पर यह दिशा होगी, यहां पर विद्युत धारा की दिशा यह होगी, यानी प्रेरित धारा की दिशा यह होगी। यही है हमारा क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। विद्युत धारा मतलब यह विद्युत धारा को हम, प्रेरित विद्युत धारा को हम इस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं, यानी एक चुंबक और एक कुंडली के माध्यम से हम प्रेरित विद्युत धारा प्राप्त कर सकते हैं। और कैसे प्राप्त कर सकते हैं भाई, तो कुंडली में चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन करा के। अब इसके लिए आप कुछ भी कीजिए। तो हमने कहा कि भैया क्यों मैं इसको जब है ना लीनियरली ऐसे मोशन कराऊंगा, मतलब यहां पे कुंडली रही और यहां पर मैग्नेट को आगे पीछे ले जाऊंगा, तो बड़ा तकलीफदायी काम लगा मुझे। क्यों तकलीफदायी लगा? क्योंकि ऐसे लीनियर मोशन कराना लाइक अ पेंडुलम बड़ा ही मुश्किल सा काम है। तो मैंने कहा क्यों ना इसको रोटेशनल मोशन में ले जाऊं, मतलब गोल घुमाऊं। तो मैंने इसके लिए एक तरकीब अपनाई। हमने कहा कि एक परमानेंट मैग्नेट, एक हेवी परमानेंट मैग्नेट नॉर्थ और साउथ पोल के साथ में, इसके बीचों बीच में मैं क्यों ना रख दूं इस कुंडली को। यह है मेरी एबीसीडी, क्या भाई, ये है आर्मेचर कहते हैं इसको, यह है कुंडली। और एक हेवी नॉर्थ और साउथ मैग्नेटिक फील्ड में इसको क्या कर दिया मैंने, रख दिया। अब इसको क्या करूंगा, तो मैं इस कुंडली को यहां पे एक हैंडल लगा देता हूं। चलो मैं तो ऐसे हाथ से घुमाऊंगा, मैं इस कुंडली को क्या करूंगा, ऐसे गोल गोल घुमाऊंगा। जब मैं इसको घुमाऊंगा तब मुझे इन दोनों आर्म्स के जरिए विद्युत धारा प्राप्त होने शुरू हो जाएगी। एक को इधर कनेक्ट किया, एक को इधर कनेक्ट किया, एक को यहां से ब्रश लगा करके लिया, एक को यहां से ब्रश लगा करके लिया, और हमने यहां पर देखा तो हमें विद्युत धारा प्राप्त होने शुरू हो गई। यह है पूरा हमारा क्या भाई, यह है हमारा विद्युत जनरेटर। कब होगा, जब मैंने इसके अंदर क्या करना शुरू किया भाई, इसको चलाना शुरू किया। तो राइट हैंड रूल कहता है क्या, यह कहता है कि भैया ये रही घुमाने की दिशा, मतलब ये मोशन की दिशा है, यानी ये है जिस दिशा में आपने बल लगाया हुआ है। मैं कहता हूं कि भैया मैंने ऐसा क्लॉकवाइज घुमाना शुरू किया, यानी सीडी को बाहर ले आ रहा हूं और एबी को किधर भेज रहा हूं, अंदर, ऐसा घुमा रहा हूं, ऐसा घुमा रहा हूं, ऐसा। तो मैं कहना चाह रहा हूं कि ये हमारी मोशन के डायरेक्शन को बताता है, ये हमारी मैग्नेटिक फील्ड को, मतलब चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा को, और जो ये मिडिल फिंगर है ये बता रही होती है किसको भाई, विद्युत धारा की दिशा को। आप दाहिने हाथ का नियम समझिए कि भैया आपने दाहिने हाथ के इन तीनों फिंगर्स को किसको भाई, अंगूठा, आपकी तर्जनी और आपकी मध्यमा, कुछ इस प्रकार से रखिए कि एक दूसरे के साथ में हमेशा कैसे रहे, परपेंडिकुलर, हमेशा लंबवत है। देखिए तीनों एक तीसरे से लंबवत है। अगर ये तीनों एक तीसरे से लंबवत है तो आपको क्या करना है भाई, आपको इस कुंडली को, इस आर्मेचर को घुमाना है। क्यों घुमाना हूं? ताकि इसमें से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकल रही है, विद्युत चुंबकीय बल रेखाएं जो इसमें से निकल रही है नॉर्थ से साउथ की तरफ जो पहुंच रही है, इनकी संख्या में अगर इसको घुमाऊंगा तो परिवर्तन हो जाए।
आपको बहुत अच्छा सा कंडीशन बता रहा हूं, आपके घर में कूलर लगा है ना भैया, कूलर से हवा आने दो और कूलर के सामने ऐसे थर्माकोल की शीट लेके खड़े हो जाओ। जब कूलर से बिल्कुल सीधे हवा आ रही है और थर्माकोल की शीट मैंने ऐसे लेकर के खड़ा हूं, तो भैया क्या होगा, पूरा का पूरा हवा रोकने की कोशिश करो। अब थर्माकोल की शीट को ऐसा धीरे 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 इधर घुमाना शुरू कर दो आप, तो क्या होगा, कम हवा रोकोगे, कम हवा रोकोगे तो बल कम लगेगा। और थर्माकोल की शीट अब ऐसी हो गई, ऐसी रखी थी सबसे ज्यादा फोर्स लग रहा था, आप ऐसा करने शुरू हो गए, धीरे धीरे आप उस पर कम बल लगा रहे हो, और जब आपने ऐसा कर दी तो अब वो हवा आपको कम डिस्टर्ब करिए। फिर ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे क्या होने लगेगा, आपको वो हवा ज्यादा बल लगाएगी आपकी तरफ। ऐसा ही कुछ करता हूं मैं इस कुंडली के साथ। ये नॉर्थ से साउथ की तरफ फील्ड लाइन चल रही है, मतलब ये समझिए इधर से इधर फील्ड लाइंस आ रही है, इसमें मैंने ऐसी कुंडली रख दी, तो जैसे ही मैंने इसमें ऐसी तरीके से कुंडली रखूंगा, इसी के लाइन में रखूंगा, मतलब ये बिल्कुल लंबवत होगा, तब इसमें मेरे को क्या देखने को मिलेगा भाई, तो मैक्सिमम अधिकतम बल रेखाएं इसके अंदर से गुजरेंगी। लेकिन जैसे ही मैंने इसको क्या किया, मान लीजिए ऐसे रखा था ना, इसको घुमाना शुरू किया, अब बल रेखाओं की संख्या में कमी आएगी ना भाई जब ये तिरछा हो जाएगा तो, और जब कुंडली ऐसी हो जाएगी तो इसमें से बल रेखाएं नहीं जाएंगी, बिल्कुल पैरेलल इसके निकल जाएगी, इधर से भी इधर से भी। तो यहां पर इस तरीके से हम क्या करते हैं भाई, इस जनरेटर के कुंडली को घुमा करके इसके अंदर चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में करते हैं परिवर्तन, और चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होगा तो इसमें एक इंड्यूस्ड करंट, एक विद्युत धारा प्रवाहित होगी, प्रेरित विद्युत धारा प्रवाहित होगी। रूल यही है, राइट हैंड रूल। क्या करूं, तो यहां पर मुझे पता चला कि मोशन किधर हो रहा भाई, अंदर की तरफ। मैं ए बी आर्म पे हूं, किस पे, इस ए बी आर्म पे। ए बी आर्म किधर जा रहा है, अंदर की तरफ, है ना। तो ए बी आर्म, ये ये अंगूठा बताएगा मोशन को, ये मोशन हो गया, ए बी पर लगा रहा हूं अंदर की तरफ। और चुंबकीय बल रेखा की दिशा आपको दिख रही किधर है भाई, तो ये बता रही है तर्जनी, ये हो गई चुंबकीय बल रेखा की दिशा और ये अंगूठा अंदर, तो करंट की दिशा किधर बता रहा है, नीचे की तरफ। मतलब इसमें विद्युत धारा की दिशा कोई अगर मैं बात करना चाहूंगा तो विद्युत धारा की दिशा देखिए भैया, ये नीचे की तरफ, मतलब इसके जरिए इधर की तरफ होता हुआ ये ये ऐसा कंप्लीट होगा। ये है विद्युत जनरेटर। क्या है ये, विद्युत जनरेटर। किसके ऊपर काम कर रहा है भाई, तो इसका मेन और रूल जो जो मेन सिद्धांत है वो है कि कुंडली में चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में आप परिवर्तन कीजिए, उसमें एक प्रेरित धारा प्रवाहित होनी शुरू हो जाएगी, और वही प्रेरित धारा मुझे जनरेटर से चाहिए थी भाई, मुझे करंट चाहिए था। और कैसे दिशाएं ज्ञात करते हैं, तो राइट हैंड रूल लगाते हैं और हम वहां पर दिशा ज्ञात कर लेते हैं। आइए बढ़ता हूं मैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसी पेज पर है क्वेश्चन जहां पे पूछ रहे हैं दिष्ट धारा के कुछ स्रोत के नाम लिखे, मतलब डायरेक्ट करंट के कुछ सोर्सेस के नाम लिखे, कौन कौन सी जगह से आप डायरेक्ट करंट प्राप्त कर सकते हैं। तो डायरेक्ट करंट दिष्ट धारा को प्राप्त करने के लिए भाई हमारे पास में स्रोत है सेल, या फिर मैं कहूं बैटरी, डीसी जनरेटर, डायनेमो, ये सब दिष्ट धारा प्रोवाइड करते हैं, ये सब डायरेक्ट करंट देते हैं। और क्या अंतर होता है भाई, और भी कोई करंट होता है क्या? बिल्कुल होता है भैया, एक डायरेक्ट करंट है और एक ऑल्टरनेटिव करंट है, मतलब एक प्रत्यावर्ती धारा है, इसका एक विपरीत भी है, कौन? प्रत्यावर्ती धारा।
प्रत्यावर्ती धारा क्या होता है दोनों में अंतर? तो प्रत्यावर्ती धारा का मतलब ऐसा है कुछ, देखिए प्रत्यावर्ती धारा का मतलब सिंपली ये, ये देखिए, ये है मेरी प्रत्यावर्ती धारा। जबकि दिष्ट धारा की अगर आप बात करेंगे तो दिष्ट धारा को ऐसे याद रख लीजिए, दिष्ट धारा इसको कहते हैं भाई, अगर इनके सभी टॉप मोस्ट को अगर आप कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे, इसके सभी टॉप पॉइंट्स को आप कर लीजिए भैया क्या कनेक्ट, तो जैसे इसके टॉप पॉइंट्स को कनेक्ट करेंगे आपको ऐसी धारा मिलेगी, है ना। ये थोड़ा ऊपर नीचे जरूर दिख रहा होगा लेकिन ऐसी धारा मिलेगी। मतलब दिष्ट धारा को कुछ इस प्रकार से डिनोट करते हैं कि ये रही मेरी दिष्ट धारा। इसमें क्या कहते हैं भाई, तो इसको कहते हैं इसको निम्न विभव पर। ये किस पर होगा, निम्न विभव पर। और ये जो ऊपर के साइड में आपको दिख रहा है इसको हम कहते हैं कि ये है मेरी उच्च विभव पर, ये मेरी है उच्च विभव पर और ये निम्न विभव पर। प्रत्यावर्ती धारा में क्या हो रही भाई, तो ये ऑल्टर कर रही है, मतलब क्या हो रही है, ये एक बार उच्च विभव तो ये भी उच्च विभव, यहां पर जो निम्न विभव है ये बीच में कंडीशन है, ये है मेरी निम्न विभव, ये जो है ये है निम्न विभव, ये भी उच्च विभव है और ये भी मेरा उच्च विभव है, बस दिशा बदल रही है, इसलिए इसको ऑल्टरनेटिंग कहते हैं, ऑल्टरनेटिंग करंट एसी। अच्छा एसी, और यहां पर इसको क्या कहते हैं भाई, डीसी। डीसी मतलब डायरेक्शन। अच्छा एक मजेदार बात बताता हूं, चल, है ना, बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं कि एसी करंट और डीसी करंट, ऐसा होता है क्या? नहीं होता है, है ना। अगर कोई कहता है एसी करंट तो भैया आप बताओ ना, मैं कहता हूं एसी मतलब क्या है, ए मतलब ऑल्टरनेटिव और सी मतलब करंट होता ही है, तो एसी का मतलब तो हो ही गया ना अल्टरनेटिव करंट। अगर कोई एसी करंट करे तो अल्टरनेटिव करंट करंट ऐसा थोड़ी होता है भाई, एसी करंट है ना, तो क्या होता है एसी होता है सिर्फ और सिर्फ, ये करंट नहीं, सिर्फ एसी। और ये क्या कहलाता है डीसी। अल्टीमेटली ये पल्सेटिंग डीसी, दोनों में डिफरेंस बस ये है कि इसमें अगर आप देखेंगे तो ये नेगेटिव वाला फेस नहीं है, ये जो नेगेटिव में भी आपको दिख रहा था ये सब किधर दिख रहा है आपको पॉजिटिव साइड में, तो ये है हमारा डीसी। और डीसी को ध्यान रखिएगा भाई, डीसी को एक और नाम से जानते हैं, पता है क्या, दुष्ट करंट। दुष्ट नहीं दुष्ट, क्यों? ये बहुत खतरनाक होता है। इसने अगर आपको बुलाया और कहा भैया आ गले मिलते हैं, तो ये गले मिलेगा भैया, दूर नहीं भगाएगा। जबकि एसी में क्या होता है कि अगर मान लो इसने गले मिलने बुलाया, आप हुए पॉजिटिव पे और ये रहा नेगेटिव पे, तो गले मिलने बुलाएगा, लेकिन अगले ही क्षण ये फिर से नेगेटिव जैसे ही होगा वो तो आपको दूर धकेल देगा, क्योंकि positive negative positive negative positive negative तो चल ही रहा है ना।
तो अगर आपकी बॉडी पॉजिटिव पे हुई, वो भी पॉजिटिव हुआ, तो आपको क्या कर देगा, रिपल कर देगा। आप भी पॉजिटिव पे और ये भी पॉजिटिव पे, तो आपको क्या कर देगा, रिपल कर देगा, आपको दूर भगा देगा। और अगर मान लीजिए आप नेगेटिव पे हुए, वो भी नेगेटिव पे, तो भी रिपल कर देगा। और ऐसी कंडीशन आती रहेगी क्योंकि प्रत्यावर्ती है। लेकिन डीसी में क्या है, अगर आप पॉजिटिव पे और ये भी पॉजिटिव, तब तो आपको दूर भगा देगा, दिक्कत नहीं आई। लेकिन अगर ये आपके विपरीत, आपके विपरीत पोटेंशियल पे होगा तो भैया वो आपको बुलाएगा और कभी झटका नहीं देगा। इसीलिए डीसी जो होता है वो ज्यादा डेंजरस होता है, डीसी से डेंजरस याद रखिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। कौन सा करंट डेंजरस होता है भाई, एसी या डीसी? तो भाई कौन सा करंट ज्यादा डेंजरस है, तो वो है डीसी, नॉट एसी। हमें ऐसा लगता है कि अरे नहीं डीसी तो ये सेल और बैटरी से होता है, उसको तो हम छू लेते कुछ नहीं होता, और जब मैं इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई जो आता है उसको छूते तो बड़ा झटका लगता है भैया। तो मैं क्या बोल रहा हूं, वो जो आता है 220 टू 440 वोल्ट पे आता है, और जो आप बैटरी से आप जो कनेक्शन करते हो हाथ से ही जोड़ लेते हो, वो मात्र 1.5 वोल्ट, या फिर अगर प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाते समय जो आपने वो सेल यूज किया होगा वो आपको देखने को मिल जाती है 9 वोल्ट की, मैक्स टू मैक्स चलो 12 वोल्ट तक की। तो ये कहां 12 वोल्ट और कहां 440 वोल्ट, भैया डिफरेंस तो होगा ना। तो वो जो बहुत ज्यादा है इसलिए वो हमारे लिए नुकसानदायक लगते हैं, होने को दोनों नुकसानदायक है, लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं भाई, मोर ज्यादा डेंजरस कौन है, तो ज्यादा डेंजरस डीसी है। चलिए आगे बढ़ता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ, और ये भी है हमारे 265 पर ही। कह रहे हैं प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न करने वाले स्रोतों के नाम लिखिए। तो प्रत्यावर्ती धारा जो होते हैं, एक तो है भैया एसी है ना, जनरेटर, ऑल्टरनेटिंग करंट जो जनरेट करते हैं, और हम बात करें इन्वर्टर। इन्वर्टर का मतलब क्या है भाई, तो इन्वर्टर का मतलब ये इन्वर्ट करने वाला, जो बदल दे, जो क्या कर दे, इन्वर्ट कर दे। इन्वर्टर का काम मैं आपको समझाता हूं। देखिए वो क्या करता है ना, जब आप उसको एसी करंट देते हैं तो उसको डीसी भी कन्वर्ट कर सकता है, और डीसी देंगे तो एसी भी, मतलब इससे ये पहुंचा सकता है। क्या करेगा वो, उसको कुछ नहीं करना, आप सिंपली समझिए, ये जो नीचे आया था ना इसको ऊपर पहुंचा दो, ये जो नीचे आ रहा है इसको ऊपर पहुंचा दो, और ये नीचे वालों को आप क्या कर दो भैया, तो ये नीचे वालों को अब हटा दो आप, चलो हटाते हैं, ये देख लो बन गई डीसी, ये बन गई ना भैया डीसी, मैंने नीचे वाले को हटा दिया तो। तो यही काम करता है भाई इन्वर्टर। तो अल्टीमेटली क्या है भाई, तो इससे एसी भी प्राप्त कर सकते हो और इससे डीसी भी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। तो मतलब एसी जनरेटर हो गया और इन्वर्टर हो गया। इन्वर्टर का नाम ही है ना, जो इन्वर्ट करे, बदल दे, तो डीसी से वो एसी कन्वर्ट करके दे देता हमको, है ना। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं पेज नंबर 266 पे, पेज नंबर 266 पे यहां पर क्वेश्चन कह रहे हैं कि तांबे के एक तार की आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णी गति कर रहा है, मतलब क्या कर रहा है भाई, वो कुंडली घूम रही है। अच्छा, इस कुंडली प्रेरित विद्युत धारा की दिशा में कितने परिभ्रमण के पश्चात परिवर्तन होता है? तो ये कह रहे हैं, पता है क्या, ये देखिए, ये इसी मुद्दे पे बात करना चाह रहे हैं। ये कह रहे हैं ऐसा, ये एक हैवी मैग्नेटिक फील्ड है नॉर्थ और साउथ पोल के साथ, इसके बीच में एक कुंडली है, ये रही वो कुंडली, ये कुंडली घूम रही है, है ना। तो इसमें, इसमें कितनी देर के बाद में दिशा जो है वो परिवर्तन हो जाएगा। तो देखिए इसका क्या मतलब है, इसका बहुत आसान सा मतलब है। मैं ये बोल रहा हूं, मैंने जो आपको एग्जाम्पल दिया था उसी एग्जाम्पल को थोड़ी देर के लिए आप कंसीडर कीजिए, आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी मेरी। मैं बोल रहा हूं कि भैया कूलर से हवा आ रही है, आप उसके सामने ऐसे थर्माकोल की शीट लेकर के खड़े हो, मतलब थर्माकोल की शीट ऐसी लेकर के खड़े हैं, तो जितने भी बल रेखाएं आएंगी पूरी इसके साथ में क्रॉस करेंगी, है ना। लेकिन ये ऐसे लेकर के जब आप खड़े हो, अब आप इसको घुमाना शुरू करो, आप घुमाते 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 ऐसा कर दिया, और कहां से हवा आ रही है, इधर से हवा आ रही है। अब कुछ हवा लगेगी क्या आपको? नहीं। तो मतलब इस केस, इस केस में कितनी है भैया आपके ऊपर, कितनी है, कितनी है इसके ऊपर बल रोक पा रहे हो आप? जीरो। तो ये रही वो कंडीशन, ये रहे आप जीरो पे। जैसे जैसे आपने इसको इधर टर्न करना शुरू किया, धीरे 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 आप बढ़ाते गए और यहां तक आए, तो ये देखिए ना, ये धीरे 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 क्या हो रही है, इसका मान धीरे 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 बढ़ रहा है और यहां तक आ गए। मतलब जब आप बिल्कुल इसी के सामने आ चुके हो तब ये कितना हो गया भैया, 90 डिग्री, और 90 डिग्री पर यह अधिकतम मान देता है। फिर क्या होगा, तो फिर आप अब, अब इस कंडीशन में आ गए, अब इधर के साइड में घूमना शुरू करेंगे तो ये क्या होता जाएगा भाई, ये धीरे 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 क्या होता चला जाएगा, तो ये डिक्रीज होता जाएगा। क्योंकि पूरी केस में एक बार फिर से समझाता हूं, यहां पर थे, आपने पूरी पूरी हवा रोकने की कोशिश करी थी, मतलब पूरा का पूरा फील्ड लाइन इसके अंदर से धीरे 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 सॉरी धीरे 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 क्या करना शुरू हो गया भाई, कम करना शुरू हो गया, फिर धीरे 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 बढ़ना शुरू हो रही है, फिर नेगेटिव डायरेक्शन में कम होना शुरू हो रही है। मतलब क्या, पहले ऐसी कंडीशन में थी तो कुछ भी नहीं था, फिर धीरे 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 बढ़ा, बढ़ने के बाद में अब नेगेटिव डायरेक्शन में कम होना शुरू हुआ, ये बढ़ा धीरे धीरे नेगेटिव डायरेक्शन में कम, अब नेगेटिव डायरेक्शन में बढ़ना शुरू होगा, फिर नेगेटिव डायरेक्शन में कम, फिर बढ़ना, फिर कट। तो हर एक हाफ टर्न के बाद, हर एक आधे टर्न के बाद, आधा टर्न का मतलब हो गया कि ये रहा नॉर्थ और ये रहा साउथ, ये इसके जो आर्म्स थे, इसका जो आर्म था ए बी और सी डी, अब ये सी डी लेफ्ट में आ गया और ये जो ए बी था वो राइट साइड में चला गया, तो भैया इसमें डायरेक्शन क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, बदल जाएगी। तो क्या कह रहे भैया, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ये आधा, C is the correct one, आधा। चलिए आगे बढ़ता हूं अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, अच्छा सॉरी क्वेश्चन भाई 267 पे चलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन कहां पे, 267 पे, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहे हैं, विद्युत परिपथों में साधित्रों में सामान्यतः उपयोग होने वाले सुरक्षा उपायों के नाम लिखिए। मतलब जो हम डोमेस्टिक करंट सप्लाई के लिए जो सुरक्षा उपकरण यूज करते हैं उनके क्या नाम है, कौन कौन से सुरक्षा उपकरण यूज करते हैं। तो देखिए भाई, फ्यूज का उपयोग करते हैं, भू संपर्क तार का यूज करते हैं, ग्राउंड वायर का यूज करते हैं और फ्यूज का यूज करते हैं। फ्यूज और ग्राउंड वायर ये दोनों ही क्या काम करते हैं भाई, ये दोनों ही हमारे लिए सुरक्षा उपकरण है। कैसे कैसे, तो फ्यूज जो होता है भैया ये हमें अतिभारण से बचा लेता है, बहुत ज्यादा करंट अगर आपके यहां पे आ गया तो क्या करता है भाई, तो फ्यूज पिघल जाता है। फ्यूज का काम क्या होता है, देखिए आप ऐसे कनेक्शन लेकर के आते हैं, यहां पर लगा होता है भैया आपके घर में क्या, यहां पर लगा होता है आपके पास में फ्यूज। ये रहा आपका स्वीट होम, और इस स्वीट होम में क्या किया है आपने, ये ऐसा है भाई, है ना, ये ऐसा अपना स्वीट होम है, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं भाई, तो इसके अंदर में मैं कह रहा हूं कि इसके अंदर में आप लेकर के गए इसको, और कुछ ना कुछ अप्लायंसेस यूज कर रहे होंगे, मैं ऐसा बना दे रहा हूं, एक अप्लायंसेस यूज हो रही है। इसमें क्या करते हैं, यहां पर एक वायर ऐसा कनेक्टेड होता है, और ये हमारा जो डीपी होगा वहां से हमारे पास में ये करंट आ रहा है, ये हमारा लाइव वायर है और ये हमारा जो है ये न्यूट्रल वायर है, ठीक है। अब क्या होता है, बहुत ज्यादा अगर करंट इसमें से पास कर देंगे, मतलब इस आई के वैल्यू को बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे, तो ये जो होता है फ्यूज ये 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 भाई मेल्ट हो जाता है। अब ये मेल्ट हो गया, मतलब इसमें से विद्युत धारा कुछ भी प्रवाहित अब नहीं होगी, नहीं होगी तो यहां पर जो मेरे पास में उपकरण होगा, ये जो मेरा उपकरण होगा ये सेफ बच जाएगा। तो ये एक तरीके का सुरक्षा तार हुआ भाई, फ्यूज क्या हुआ, एक तरीके का सुरक्षा उपकरण हुआ। अच्छा, इसी तरीके से अगला पॉइंट है भूमि संपर्क तार का उपयोग करके। भूमि संपर्क तार का उपयोग का क्या काम है भाई, तो भूमि संपर्क तार का सीधा मतलब होता है कि कोई भी मेटेलिक बॉडी वाला आपके घर में अप्लायंसेस जो यूज होता हो, हम मान लीजिए बात कर लेते हैं किसकी, तो कूलर की बात चल रही है, चलो कूलर की बात करता हूं, है ना, ऐसा होता है भैया हमारा कूलर, चलो यहाँ पे स्विच विच भी होता है, यहाँ पर रेगुलेटर भी होता है, तो ऐसा कुछ कूलर है, ठीक है। क्या होता है जरा समझिएगा, तो इसमें आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि एक वायर, एक वायर आपका ये जाता है लाइव, एक वायर चला गया, ये आपका स्विच प्लग, ये आपके बोर्ड में बना होता है प्लग, एक यहां कनेक्टेड हो गया। दूसरा वाला जो वायर होता है वो ये रहा, ये दूसरा कनेक्टेड हो गया, ये दोनों अंदर की तरफ जाकर के बाकायदा कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। ये जो है यहां पे कहीं पे जाकर के इसके अंदर में कनेक्टेड होंगे, ये भी जो होगा अपने स्विच वगैरह से ये जो है अपना इधर जाके कनेक्टेड है। और जो तीसरा वायर होता है, है ना, तीसरा जो वायर होता है ये जनरली ग्रीन कलर का यूज किया जाता है, और ये आपके घर में देखा होगा ये जो प्लग बोर्ड होता है उसमें एक ऊपर की तरफ बड़ा मोटा सा होता है भाई, वो वाला ये ले आए और ले आकर के इसको बॉडी में ही कनेक्ट कर देते हैं। अब बॉडी में कनेक्ट करने से हुआ क्या, कैसे सुरक्षा हुई, तो क्या होता है जरा समझिए। अगर यहां पे शुरुआती में मान लीजिए एक ये भाई साहब है और ये गए भैया कूलर चालू करने। क्या करने गए? कूलर चालू करने। लेकिन जैसे ही इन्होंने कूलर को छुआ और ये अभी नहीं लगा है, ये नहीं लगा है, जैसे इन्होंने कूलर को छुआ तो क्या होगा भाई, ऐसे बाल बिल्कुल ऐसे खड़े हो जाएंगे इनके। क्यों खड़े हो गए? क्योंकि ये कूलर में क्या था, गलती से करंट फैल गया था, मतलब विद्युत धारा इसके अंदर फैल गई थी, यानी विद्युत धारा इसमें प्रवाहित होने लगा था। क्यों? क्योंकि कूलर था ना, मतलब ये मेटेलिक बॉडी थी। ये कैसी बॉडी होगी? मेटेलिक बॉडी, मतलब ये धातु की बनी है। अब ये धातु की बनी है, इसमें करंट हो गया तो क्या हो रहा है, ये पूरी की पूरी विद्युत धारा इसके जरिए, इसके जरिए इसकी बॉडी से होती हुई ग्राउंड में आने की कोशिश कर रही है। क्योंकि ग्राउंड किस पे होता है भाई, ये होता है लोअर पोटेंशियल पे, है ना, मतलब ये क्या इस पे होता है, निम्न विभव पर। आपका जो पृथ्वी है ये हमेशा निम्न विभव पे होती है, पोटेंशियल इसका कितना होता है, जीरो होता है। अब ये निम्न विभव पे इन्होंने जैसे ही छुआ पूरा का पूरा करंट इन्हीं के जरिए, क्यों? क्योंकि ये इसमें करंट फैल गया, यानी ये किस पे आ चुके हैं, ये आ चुके हैं उच्च विभव पे। किस पे? उच्च विभव। तो विद्युत धारा हमेशा उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ प्रवाहित होगी और माध्यम कौन बनेंगे? हम। तो भैया हमें झटके लगेंगे। लेकिन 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 क्या काम किया, तो ये ठहरे समझदार, इन्होंने कहा कि भैया आज तो करंट का झटका लग गया, बच गए, हम एक काम करते हैं, हम पहुंचते हैं इलेक्ट्रीशियन के पास। वो आया, उसने कहा कि अच्छा ठीक है भाई, लो इस स्विच बोर्ड में, इसमें हमने एक और वायर कनेक्ट कर दी ग्रीन कलर की, और ये वायर कहां से कनेक्टेड है भाई, तो ये वायर कनेक्टेड है इसी बॉडी से। किससे? जो मेटेलिक बॉडी, जो धातु की ये बॉडी बनी हुई है, इसी से कनेक्ट कर दिया, यानी उसके बाह्य आवरण से कनेक्ट कर दिया। अब क्या हुआ, ये जो बाह्य आवरण पे जो करंट फैला हुआ था वो पूरा का पूरा धारा जो है वो इसके जरिए यहां आ गई। और इसको हम क्या कहते हैं भाई, तो इसको हमने कर रखा होता है पहले से ही ग्राउंड, मतलब ये हमेशा ही किस पे है, लोअर पोटेंशियल पे। और एक बात समझिएगा, यहां पर एक बहुत अच्छा सा कॉन्सेप्ट भी है। दो चीजें देखिए, अगर मैंने अब की स्थिति में इसको पकड़ लिया, किसको भाई, ऐसी स्थिति में मैंने जाकर के कूलर को छुआ, तो मुझे झटका क्यों नहीं लगेगा भाई, अभी भी तो इसमें करंट फैला हुआ था। तो मैं ये कहता हूं कि हमारा जो होता है, हमारी बॉडी की जो प्रतिरोध होती है, रेजिस्टेंस होती है, वो ज्यादा होती है, हाई होती है, और करंट हमेशा फॉलो करता है लो रेजिस्टिव पाथ को, मतलब जिसमें निम्न प्रतिरोध होगा उसको। आप खुद समझिए ना, जिसमें रुकावट कम होगी उसी रास्ते को आप फॉलो करेंगे ना, कि जिसमें रुकावट ज्यादा होगी उसको फॉलो करेंगे। तो आपको समझ में आता नहीं भैया, जिसमें रुकावट कम है हम उसे फॉलो करेंगे। रुकावट किसमें कम है, तो रुकावट इसमें कम होगी क्योंकि ये कौन था, ये चालक है, ये अल्टीमेटली ये जो वायर है ये कौन है भैया, ये चालक है। तो चालक में रुकावट कम होगी ना, हमारी बॉडी तो वैसे ही भैया रेजिस्टेंस ऑफर कर रही है, तो पूरा का पूरा विद्युत धारा होगा वो किधर हो जाएगा भाई, इसके जरिए ग्राउंड चले जाएगा और हमारे पास में कुछ नहीं आएगा, यानी हम बच जाएंगे। यानी ये जो उड़े हुए बाल थे वो ऐसे उड़े हुए नहीं रहेंगे, कैसे हो जाएंगे भाई, तो बिल्कुल सजे संवरे से अपने जैसे बाल थे उसी प्रकार से हमारे बाल अपने सर पे बचे रहेंगे, मतलब हमें करंट का झटका नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? पॉइंट क्लियर हो गया। कैसे क्लियर हो गया? क्योंकि करंट हमेशा लो रेजिस्टिव पाथ को फॉलो करती है और लो रेजिस्टिव पाथ किसका होगा भाई, ये जो वायर है, कंडक्टर है, इसका होगा। यानी पूरी की पूरी जो लीकेज करंट थी जो बॉडी में फैली थी, ये पूरी की पूरी अब हो चुकी है ग्राउंड। और किसके जरिए? तो ये रहा भूसंपर्कित तार के जरिए। यानी ये दोनों ही सुरक्षा उपकरण है, इसलिए कहते हैं कि विद्युत परिपथों में साधित्रों में सामान्यतः उपयोग होने वाले दो सुरक्षा उपकरण कौन कौन से, एक है फ्यूज और दूसरा है भूसंपर्क में उपयोग होने वाला तार। क्लियर है भाई इतनी सी बात? चलिए, तो अगर इतनी सी बात क्लियर है तो हम बढ़ते हैं जरा अगले क्वेश्चन पे, सेकंड क्वेश्चन पे। ये हमारे 267 पेज पर है और क्या कहना है, तो ये कह रहे हैं कि 2 किलोवाट शक्ति अनुमतांक। अच्छा, 2 किलोवाट शक्ति अनुमतांक का मतलब क्या है भाई, इतना उसमें प्रिंटेड है, मतलब इतने का वो है, ठीक है, का एक विद्युत तंदूर घरेलू विद्युत परिपथ 220 वोल्ट में प्रचालित किया जाता है, जिसका विद्युत धारा अनुमतांक कितना है भाई, 5 है। इससे आप किस परिणाम की अपेक्षा करते हैं, मतलब ये क्या-क्या बातें करना चाहते हैं। तो ये देखिए, पहली बात तो ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो है इसकी पावर है, इसकी शक्ति है कितना भाई, 2 किलोवाट। किलोवाट मतलब क्या भाई, तो ये है 2000 वाट का, यानी अगर इसको एक घंटा आप चलाएंगे तो कितना ले लेगा भाई ये, अगर ये एक घंटा चलेगा तो 2 किलो वाट ले लेगा, मतलब 2000 वाट की शक्ति का उपभोग करेगा ये। अच्छा, विद्युत परिपथ में 220 वोल्ट, मतलब इसका सप्लाई पोटेंशियल डिफरेंस कितना है भाई, तो ये है 220 वोल्ट। धारा अनुमतांक मतलब आई जो करंट है वो है भैया इस पे 5 एम्पियर। तो इसका मतलब ये समझ में आता है कि भाई विद्युत तंदूर की जो शक्ति है, पावर है, वो है 2000 वोल्ट, और विद्युत द्वारा ली गई धारा कितनी होगी, तो I इक्वल्स टू होता है P upon P upon V। P upon V का मतलब कितना हो गया भाई, तो 2000 अपॉन 220 मतलब 9 एम्पियर, यानी तकरीबन पॉइंट में आएगा ये लगभग 9 एम्पियर की धारा इसको डिमांड है। कितना भाई, 9 एम्पियर। जबकि विद्युत परिपथ का विद्युत धारा अनुमतांक कितना है भाई, 5 एम्पियर, और तंदूर को क्या चाहिए भाई, 9 एम्पियर। तो इसलिए यह परिपथ के अति उष्मकता अथवा अति भारण के कारण टूट जाएगा, मतलब ये काम नहीं करेगा। क्या समझ में आया? आपने ये जो करंट सप्लाई जो लेकर के आए थे अपने घर में, है ना, ये आप सप्लाई जो लेकर के आए हैं, इस सप्लाई की मैक्सिमम लिमिट है कि भैया ये 5 एम्पियर का करंट अपने अंदर से विड्रॉल कर सकता है, जाने दे सकता है। लेकिन मैंने क्या किया हुआ है, यहां पे जो तंदूर लगाया है है ना, ये जो तंदूर लगा हुआ है इलेक्ट्रिक हीटर बेसिकली, ये कितना है भाई, तो इसकी रेटिंग है 2000 वोल्ट की और 220 वोल्ट पे प्रचालित है। मतलब इन दोनों के बीच का अगर पोटेंशियल डिफरेंस की बात करते हैं तो 220 वोल्ट है। अब क्या हो रहा है भाई, तो मैंने इसके लिए धारा निकाल ली कितनी कि भैया ये कितना धारा डिमांड करेगा, इसको आवश्यक, ये आवश्यक धारा है और ये क्या है भाई, ये सप्लाइड करंट है, ये 5 एम्पियर क्या सप्लाइड करंट, यानी इतने की करंट सप्लाई हो रही है। और इसका आवश्यक कितना है भाई, तो आवश्यक हमें समझ में आया कि भैया वीआईपी आपको ध्यान में होगा, P is equals to लिखते थे आईवी, और हम उल्टा प्रोनाउंसिएट करते थे तो वीआईपी निकलता था, जिसे हम कहते थे कि पावरफुल आदमी जो होता है कौन होता है भाई, वीआईपी आदमी। तो मतलब क्या भाई, power equals to I into V, I मतलब करंट, वी मतलब क्या भाई, तो पोटेंशियल, मतलब आई मतलब विद्युत धारा, वी मतलब क्या हो गया भाई, तो वी मतलब विभवांतर। तो यहां पर मुझे बात समझ में आती है कि आवश्यक धारा कितना होगा भाई, तो I equals to हो जाएगा P upon we, ठीक है, क्या हो जाएगा P upon we. ये है 2000 का और ये है हमारा 220, अप्रोक्सीमेटली 9 पॉइंट समथिंग आ रहा, मतलब 9 एम्पियर मान करके चलिए लगभग इसको डिमांड है। और ये जो सर्किट बनाई है वो अधिकतम 5 एम्पियर ही दे सकती है, चाहिए 9 एम्पियर, दे रहा है 5 एम्पियर। तो यहां पर जो लगा था हमारे पास में क्या भैया, ये फ्यूज, चलो फ्यूज लगा देता हूं। यहां पे क्या लगा भाई, यहां पर लगा हुआ है फ्यूज। तो ये फ्यूज क्या होगा, ये फ्यूज जो है, ये फ्यूज जो है यहां पे लगा है फ्यूज, ये फ्यूज जल जाएगा, ये फ्यूज क्या हो जाएगा, पिघल जाएगा, मतलब इसमें करंट नहीं जाएगी भैया, अतिभारण हो गया। ये कौन सा केस है, अतिभारण का केस है। अभी आपको समझ में आया वो सुरक्षा उपकरण के तरीके से कैसे यूज होता है, क्योंकि भैया ये अधिकतम 5 एम्पियर झेल सकता था, 9 एम्पियर की आपने डिमांड कर दी, तो भैया क्या होता है, ये पूरा वायर पिघल जाता, बहुत सारी समस्याएं आती, शॉर्ट सर्किट हो जाता है, उसके पहले फ्यूज को ही हमने पिघला दिया, फ्यूज पिघल गया मतलब कनेक्शन भंग हो गया, कनेक्शन भंग हो गया यानी करंट इसमें नहीं जाएगा। तो इसलिए भैया क्या करते हैं, घरों में जो नॉर्मल लूज वायर्स पे लेकर के आते हैं, और बहुत सारे लोग ऐसा काम कर लेते हैं कि इलेक्ट्रिक हीटर को उसमें कनेक्ट करते हैं। भैया ऐसा करना बिल्कुल खतरनाक है, बहुत ज्यादा खतरनाक है, ऐसा बिल्कुल नहीं करें। उसके लिए डेडिकेटेड लाइन बनाए, उसके लिए भैया जो आपको रिक्वायर्ड है, जनरली जो घरों में यूज होता है वो 6 एम्पियर यूज हो रही होती है, जो जितनी सर्किटरी की जाती है घरों घरों में जो वायरिंग हुई होगी आपके, वो जनरली दो ही होती है भाई, 6 एम्पियर और 16 एम्पियर। 6 एम्पियर के लगे होंगे आपके नॉर्मल स्विच जिसमें चार्जिंग वार्जिंग फैन ट्यूबलाइट वगैरह ये सब चले, वो सब 6 एम्पियर की है। और जितने भी पावर केबल्स होते हैं, जिसको पावर केबल से आप पावर कनेक्शन के नाम से कॉमन लैंग्वेज में जानते हैं, वो अल्टीमेटली कौन से होते हैं भाई, तो वो 16 एम्पियर होती है।
जैसे एसी का पॉइंटर हो गया, आपके घर में गीजर का अगर पॉइंटर होगा उसकी बात कर लेते हैं। ये जितने भी पॉइंटर्स होते हैं, है ना, वो 16 एम्पियर के होते हैं, क्योंकि जनरली उसमें क्या होता है भाई, 2 किलोवाट या 3 किलोवाट की चीजें प्रचालित की जाती है, ठीक है ना। आ, तो 2 किलोवाट 3 किलोवाट तक के लिए अगर आप जाते हैं तो ऑब्वियस सी बात है आपको क्या चाहिए भाई, एक ऐसी सर्किट चाहिए जिसमें कि विद्युत धारा का जो अनुमतांक है, विद्युत धारा की जो डिमांड है, जो प्रचालन होना है, वो कम से कम इतना हो कि आपके अनुमतांक से कम हो। मतलब जैसे हमने 16 एम्पियर लिया, अगर इसी हीटर को चलाना होता, ये बिल्कुल एक्चुअल फिगर है भाई, आपके घर में ऐसा 2 किलोवाट का मिल जाएगा, बहुत आसान है ये, और उसको 9 एम्पियर ही चाहिए क्योंकि 220 वोल्ट की हमारे पास में करंट आती है, है ना, मैं सॉरी 220 वोल्ट का ही पोटेंशियल डिफरेंस हमारे घरों में आता है। तो अगर 2 किलोवाट की कोई चीज चलानी है तो नॉर्मली अगर वो 6 एम्पियर वाले पे आप चलाओगे तो आप खुद समझो ना, ये 5 एम्पियर का ही है, 6 एम्पियर, 5 एम्पियर, 6 एम्पियर का आपकी डिमांड है, और सॉरी 6 एम्पियर की आपकी क्या है भाई, मैंने बोला 6 एम्पियर 16 एम्पियर दो ही चलते हैं अपने घरों में। 6 एम्पियर का था और उसमें आपने उस सर्किट को पहना दिया तो भैया वो कितना हो गया भाई, तो उसने जो डिमांड किया वो डिमांड कर दिया कितना, 9 एम्पियर, तो भैया ऑब्वियस बात है फ्यूज उड़ जाएगा, है ना, शॉर्ट सर्किट होना शुरू हो जाएगा। तो ऐसा काम नहीं करेंगे। जबकि यही 9 एम्पियर की डिमांड है और 16 एम्पियर वाले से कनेक्ट कर दूं तो आसानी से चलेगा ना। चलिए, तो बात समझ में आ गई होगी आई थिंक। मतलब 2 किलोवाट शक्ति अनुमतांक के लिए हम क्या करेंगे भाई, तो इससे हमने ये डेटा इन्फर किया कि 9 एम्पियर उस वक्त डिमांड कर रहा है, 5 एम्पियर हम सप्लाई कर सकते हैं, यानी वो फ्यूज को जला देगा। आइए आगे बढ़ते हैं। तीसरा 267 पर ही घरेलू विद्युत परिपथों में अतिभारण से बचाव के लिए क्या सावधानी बरतनी चाहिए। यही जो अभी अतिभारण हो रहा था, अतिभारण का ही केस था, इससे बचने के लिए क्या करें भाई। तो इससे बचने के लिए पहला तो काम था हमारा क्या, फ्यूज वायर। चलिए एक एक करके पढ़ते हैं हम जरा। घरेलू परिपथों में अतिभारण से बचाव के लिए निम्नलिखित सावधानियां बरतनी चाहिए। पहला है, एक अकेले सॉकेट में से एक से अधिक उपकरण ना जोड़ें। जैसे कई बार को ऐसा होता है ना, जो मैं बोल रहा हूं 16 एम्पियर वाला, जिसमें मान लीजिए एसी का पॉइंटर लगना है, उसमें काम करते हैं, उसमें हम ले आते हैं एक क्या, तो आपको पता ही होगा एक्सटेंशंस, ऐसा ऐसी अरेंजमेंट की एक वो ले आते हैं, है ना, इसमें प्लग्स बने होते हैं, यानी यहां पर भी होता है, है ना, इधर साइड में भी आपके सामने दो ऑप्शन मिल जाते हैं कि भाई इधर से भी कुछ लगा सकते हो, इधर से भी लगा सकते हो, इधर ऐसा कुछ होता है भैया, ये प्लग देखा होगा आपने। तो ये क्या होता है भाई, आपने एक्सटेंशन लगाया और उसमें दो दो तीन तीन चीजें कनेक्ट कर दी, भैया उसका सप्लाई करने की एक क्षमता है ना, उससे ज्यादा क्या अगर आपने डिमांड कर दी तो भैया होगा ही शॉर्ट सर्किट, मतलब होगा अतिभारण। तो पहले तो एक अकेले सॉकेट से एक ही उपकरण जोड़े भाई। हमेशा परिपथ में विद्युत उपकरण पार्श्वक्रम में संयोजित करें, सीरीज कॉम्बिनेशन में कभी कनेक्ट नहीं करें, हमेशा पैरेलल कॉम्बिनेशन में कनेक्ट करें।
सीरीज में क्या होता है, प्रतिरोध का मान पहले तो बढ़ जाता है। जैसे ये R1 और R2 दो बल्ब, दो बल्ब बना देता हूं मैं, ये दो बल्ब है मान लीजिए, ये एक बल्ब है, खैर बल्ब से इतना बड़ा असर पड़ेगा नहीं, बट ठीक है, एक रेजिस्टेंस के तौर पे मैं बना रहा हूं। ये दो बल्बों को अगर आपने इधर रखा है तो इसके अलोंग पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, और प्रतिरोध का मान भी सीधे सीधे जुड़ जाता है, मतलब प्रतिरोध का मान इसमें बढ़ जाता है, पोटेंशियल डिफरेंस का मान घट जाता है। तो ये भैया दिक्कत की बात होती है जब हम पार्श्वक्रम में यूज करते हैं इन्हीं को, इन्हीं को मैंने पैरेलल में यूज कर लिया। वैसे आपके घरों में जितने भी अप्लायंसेस कनेक्टेड होते हैं वो मैक्सिमम पैरेलल में ही होते हैं भाई, नहीं होंगे तो बहुत सारी समस्याएं आती है। देखिए ये पैरेलल कॉम्बिनेशन कहलाता है। पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या हुआ भाई, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में एक तो रेजिस्टेंस जो होता है उसका मान घट जाता है। कारण क्या भाई, वन अपॉन आर इक्विवेलेंट लिखते हैं भैया, one upon R one plus one upon R two, ये अल्टीमेटली प्रतिरोध का मान क्या हो गया, घट गया। जबकि यहां पर क्या देख रहे हैं, आर इक्विवेलेंट कैसे लिखते थे भैया, R one plus R two, तो इसमें प्रतिरोध का मान बढ़ रहा है, यहां प्रतिरोध का मान घट रहा है, पहला केस। दूसरा पोटेंशियल डिफरेंस, विभवांतर जो है, जो वी यहां पे बना हुआ है वही वी यहां पर भी बना हुआ है, मतलब विभवांतर भी नहीं बटा। एक तो रेजिस्टेंस कम हो गई, पोटेंशियल डिफरेंस आपके अप्लायंसेस के अक्रॉस सेम रह रहा है, तो इसलिए क्या कहते हैं भाई, हमेशा विद्युत परिपथ, मतलब विद्युत परिपथ में पार्श्व क्रम में जितने भी आपके घर में उपकरण है उनको कनेक्ट करते हैं। तीसरा, परिपथ में उपयुक्त फ्यूज का उपयोग करना चाहिए। अच्छा एक बात बताइए, जैसे अभी हमने देखा था ना, हमारे लिए 9 एम्पियर की डिमांड थी, कितने की, 9 एम्पियर की, तो कितने का फ्यूज रखें, 9 का, 10 का या 8 का? तो भैया आप एक बात समझिए, मुझे जितने की रिक्वायरमेंट है मैक्सिमम, ठीक है, क्या भाई मैक्सिमम जितने का, उस पे हमारे पास में अनुमतांक लिखा आता है कि मुझे कितने तक पे इसको ऑपरेट कर सकते हैं। जैसे अगर कहीं पे आपको ऐसा लिखा हुआ आ रहा है कि भैया ये 9 एम्पियर तक आप इसको अधिकतम करंट दे सकते हैं, तो मैं इसको लगाऊंगा कितने का भाई कि 8 एम्पियर पे मेरा जो है वो फ्यूज जल जाए, क्योंकि 8 से जैसे ही बढ़ेगा वो जल जाएगा, ठीक है। लेकिन ये तो बार बार पिघला ही रहेगा, तो अगर मुझे 9 एम्पियर रिक्वायरमेंट में है तो मैं कितने तक का लगा दूं भाई, तो मैं लगा देता हूं 9.5 का, ताकि मुझे करंट की सप्लाई बराबर से बनी रहे, और जैसे ही इससे ज्यादा हो तो वो फ्यूज हो जाए। जैसे मान लीजिए मेरा सर्किट कितने का था भाई, वो तो 5 एम्पियर को ही झेल सकता था, तो मैं कितने का लगाऊंगा फ्यूज, तो मैं फ्यूज का अनुमतांक ऐसा रखूंगा कि वो 4.5 एम्पियर पर ही क्या हो जाए, पिघल जाए। आप मांगो 9 एम्पियर, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने ये जो कनेक्शन बनाया है 5 एम्पियर के लिए बनाया, तो मेरा जो फ्यूज होगा वो 4.5 एम्पियर पे ही पिघल जाएगा, 5 का भी इंतजार नहीं करेगा, थोड़ा सा कम है ना, क्योंकि आइडियली कभी भी कोई भी एक्यूरेट वैल्यू पे तो नहीं पिघलेगी ना, हो सकता है कुछ फ्लक्चुएशंस हो जाए, कुछ गड़बड़ी हो जाए, तो हम एक परसेंटेज मार्जिन लेकर के चलते हैं, इसलिए थोड़ा सा मेरी जो सर्किटरी है उससे थोड़ी सी कम वैल्यू की ही हम फ्यूज यूज करते हैं, ठीक है।
अतिभारण से बचाव के लिए एक ही समय में अधिक विद्युत उपकरणों का उपयोग नहीं करना चाहिए। ऐसा आपने बहुत बार देखा होगा कि घर में जैसे सपोज हमने गीजर भी ऑन कर दिया, एसी भी ऑन कर दिया, इधर आयरन भी चला रहे हैं बेहतरीन तरीके से, ठीक है, और मोटर वोटर लगा हुआ है घर में उसको भी ऑन कर दिया, पानी भी चलाना शुरू कर दिया, ये सब कुछ एक साथ। भाई ऐसे काम नहीं करने चाहिए, अतिभारण होगा ना भाई, क्यों करना है ऐसा काम? अगर आप उसको ऑल्टर कर सकते हैं तो ऑल्टर कीजिए, अदरवाइज बहुत सारे घरों में तो ऐसा होता है जब आपको मल्टीपल काम होते हैं तो मल्टीपल कनेक्शंस बनाए जाते हैं, मतलब नंबर ऑफ फेजेस बढ़ा देते हैं, एक फेज, दो फेज या तीन फेज की इलेक्ट्रिसिटी को आप लेते हैं, जिससे कि ऐसी समस्या नहीं आती आमतौर पे। बट हमारे लिए कह रहे हैं भाई क्या सावधानी बरते, तो ये एक तरीके की सावधानी हुई, ठीक है ना। चलिए यहां तक की बातें अगर आपको समझ में आई है तो भैया इसी तरीके से बाकी कोर्स कंटेंट के लिए भी बने रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के साथ। And again I am requesting कि भैया ये जो कुछ भी क्वेश्चंस हमने देखे इसके पूर्व में हमने पढ़े हैं क्या भैया इस चैप्टर के कंसेप्ट वीडियोस, उन कंसेप्ट वीडियोस के माध्यम से हमने समझा सीखा इस पूरे चैप्टर को, और उसी पर आधारित मैं क्वेश्चंस को आपके लिए लेकर के आता हूं ताकि वो आप क्लियर कर सके कि जो आपने कॉन्सेप्ट सीखा है वो एक्चुअली उसी तरीके से वर्क कर रहा है, ठीक है। तो हमने यहां तक कवर अप कर लिया। एंड अगेन कि भैया आप उस वीडियो पर जाइए, उस वीडियो को देखिए, कॉन्सेप्ट वीडियो से ही आपको ये सारी बातें क्लियर होती चली जाएंगी। नो डाउट हमारे पास वो जो क्वेश्चन आता है उसको हम कंप्लीट एक्सप्लेनेशन लेकर के चलेंगे ताकि आपको अभी इंस्टेंट उस वीडियो पर ना जाना पड़े, लेकिन उस वीडियो पर जाएंगे जरूर ताकि आपके पास में खूब सारी बढ़िया सी नॉलेज मिल जाए, है ना, जो आपके नॉलेज को इंप्रूव करे, बूस्ट करे, मतलब अल्टीमेटली आप अपडेटेड होंगे। और इसी तरीके से अपने आप को अपडेटेड रखने के लिए बने रहिए सिंपली मैग्नेट ब्रेन्स के साथ, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स आपके लिए लेकर के आते हैं क्या भाई, तो CBSE English medium as well as Hindi medium, मतलब आपके लिए किसी भी स्टेट बोर्ड से हो आप, आपकी बुक्स एनसीईआरटी हैं एंड ये पूरा कोर्स कंटेंट एनसीईआरटी को फॉलो करते हुए ही बनाई जाती है। मतलब आप किसी भी स्टेट बोर्ड से आप हमारे साथ में बने रह सकते हैं, अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, अपना कोर्स पूरा कर सकते हैं, अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं भाई, क्योंकि हम दोनों ही मीडियम में अवेलेबल है, English medium as well as Hindi medium. साथ ही साथ अगर आप किसी state board like UP and Bihar board से आते हैं देन आपके लिए तो एक्सक्लूसिव प्लेलिस्ट मिल जाता है जहां पर आपके बोर्ड के अकॉर्डिंगली आपके पूरे पूरे सिलेबस को कवर कराया हमने। साथ ही साथ previous year question paper, most important question paper, MCQs की सीरीज भी अवेलेबल है आपके लिए। साथ ही साथ अगर आप एनटीएससी, ओलंपियाड, सीयूईटी या फिर अगर आप स्पोकन इंग्लिश ऐसे कुछ कोर्सेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो बने रहिए ना सिंपली मैग्नेट ब्रेन्स के साथ। ये सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर के आते हैं, इंक्लूडिंग बैंकिंग एंड सीआईआईबी, जेएआईआईबी भी। तो भाई जिस तरीके से आप अब तक ये वीडियोस देख पा रहे हैं, आप सीख पा रहे हैं, पढ़ पा रहे हैं, उसी तरीके से वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहां पर आपको एक लिंक मिलती है। लिंक को फॉलो करते हुए आप अपने लिए books and e books order कर सकते हैं जो एक्सक्लूसिवली मैग्नेट ब्रेन्स द्वारा डिजाइन की गई है आपके लिए।
साथ ही साथ जिस तरीके से आप हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल्स पे जुड़े हुए हैं, उसी तरीके से आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं हमारे social media platform that is Facebook, Instagram, Twitter, Telegram पर भी, ताकि कोई सुझाव आपकी तरफ से वो फटाफट हम तक पहुंच जाए एंड हमारे पास कोई नई इंफॉर्मेशन आती है वो जल्दी से जल्दी आप तक पहुंच जाए। तो भैया फटाफट से इस Video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए भाई, क्योंकि उन्हें भी तो बताना है कि Magnet Brains Hindi लेकर के आते हैं quality education that is free of cost experience teachers के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं अपने अगले सेशन में अगले कुछ क्वेश्चंस के साथ, अगले कुछ टॉपिक्स के साथ, अगले कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ बेसिकली। जय हिंद।